नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। तो आज अपन स्टार्ट करेंगे Charge under GST chapter का रिवीजन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने सप्लाई अंडर GST में पढ़ा कि सप्लाई क्या होता है, है ना। तो अभी अपन स्टार्ट करेंगे सेम वो चार्जिंग सेक्शन से जिससे हमने स्टार्ट किया था। तो चार्जिंग सेक्शन बोलता है, चार्जिंग सेक्शन बोलता है कि GST लगेगा, GST लगेगा किस पे? इंट्रास्टेट सप्लाई पे और इंटरस्टेट सप्लाई पे, ठीक है। इंट्रास्टेट इंटरस्टेट सप्लाई क्या होता है ये हम पढ़ेंगे प्लेस ऑफ सप्लाई चैप्टर में। बट अभी हम समझते हैं कि जब भी कोई इंट्रास्टेट या इंटरस्टेट सप्लाई होगी तो उस पर GST लगेगा। अगर इंट्रास्टेट सप्लाई होगी तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा जो 20% से ज्यादा नहीं होंगे, और इंटरस्टेट सप्लाई होगी तो आईजीएसटी लगेगा जो 40% से ज्यादा नहीं होगा। On value as per section 15, जो कि हम वैल्यू ऑफ सप्लाई चैप्टर में पढ़ेंगे, और जो बात बोली गई collected and paid by the taxable person, इस टैक्स को कलेक्ट करेगा और पे करेगा, उसकी जिम्मेवारी किस पे है? टैक्सेबल पर्सन पे है। तो एक्चुअली टैक्सेबल पर्सन होता क्या है फिर? तो टैक्सेबल पर्सन ऐसा व्यक्ति होता है, टैक्सेबल पर्सन ऐसा व्यक्ति होता है जो कि रजिस्टर्ड है GST में, जो रजिस्टर है GST में, या फिर ऐसा व्यक्ति जो रजिस्टर तो नहीं है बट लायबल टू रजिस्टर है। इसका मतलब अगर आप लायबल टू रजिस्टर भी हो गए और आपने अगर GST में रजिस्ट्रेशन नहीं लिया तो भी आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि आप टैक्स कलेक्ट करोगे और पे करोगे। बट ध्यान रखना, alcoholic liquor for human consumption पे GST नहीं लगेगा, और इन पांच प्रोडक्ट्स पे GST कब लगेगा? बाद में लगेगा। ये हमने चैप्टर वन में डिस्कस किया था। तो अब कलेक्ट किसे करना है और पे करना है, वो करना है टैक्सेबल पर्सन को। टैक्सेबल पर्सन कौन होगा? जो रजिस्टर होगा, भले ही वो लायबल नहीं है बट उसने वॉलंटरी भी अगर रजिस्टर करवा लिया, एक बार रजिस्टर हो गया तो वो टैक्सेबल पर्सन कहलाएगा। और दूसरी बात, अगर वो लायबल टू रजिस्टर था और रजिस्टर नहीं भी करवाया तो भी वो टैक्सेबल पर्सन हो जाएगा, लायबिलिटी उस पर आ जाएगी टैक्स कलेक्ट करके पे करने की। अब नॉर्मल सिनेरियो में क्या होता है कि मैं दुकानदार के पास जाता हूं, मैं शॉपकीपर के पास जाता हूं, ठीक है, कंज्यूमर, और वो पे करता है, मान लो एक लाख रुपए का सामान खरीदा, अठारह परसेंट की रेट थी तो एक लाख अठारह हजार रुपए पे करता है, और अठारह हजार रुपए शॉपकीपर किसको जमा करवा देता है? गवर्नमेंट को जमा करवा देता है। तो इसे तो बोलते हैं forward charge mechanism, forward charge mechanism, ठीक है। आप कोई भी सामान खरीदने जाते हो, आप शॉपकीपर को टैक्स पे कर देते हो, शॉपकीपर उसे गवर्नमेंट को जमा करवा देता है, इसे बोलते हैं फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म। तो यहाँ पे टैक्स कलेक्ट करने का और पे करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर है? सप्लायर के ऊपर है, सप्लायर के ऊपर है। बट यहीं पे GST में एक सेक्शन के द्वारा, GST के चार्जिंग सेक्शन के एक सब सेक्शन द्वारा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट को पावर दे दी गई, गवर्नमेंट को पावर दे दी गई कि वो नोटिफाई कर सकते हैं ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज को, कुछ गुड्स एंड सर्विसेज को नोटिफाई कर सकते हैं कि ब्रोस अगर ये वाले गुड्स एंड सर्विसेज हैं तो ऐसे केस में अगर इन गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई होती है जो नोटिफाई किए गए हैं, तो ऐसे केस में टैक्स पे करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर होगा? रेसिपिएंट के ऊपर होगा, जिसे बोलते हैं रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। जब टैक्स कलेक्ट और पे करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी रेसिपिएंट पे आ जाती है तो ऐसे केस में उस मेथड को बोलते हैं रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। कैसे होगा उसमें देखो, जैसे अगर मैं कोई नोटिफाइड गुड्स था, मैंने शॉपकीपर से खरीदा, एक लाख रुपए तो मैं किसको दे दूंगा, शॉपकीपर को। पहले मैं कितना दे रहा था, एक लाख अठारह हजार रुपए, अठारह हजार रुपए शॉपकीपर गवर्नमेंट को जमा करवा रहा था। अब जो रेसिपिएंट है या कंज्यूमर है वो क्या करेगा, एक लाख रुपए ही पे करेगा और अठारह हजार किसको जमा करवाएगा, डायरेक्टली गवर्नमेंट को जमा करवाएगा। तो गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो गुड्स भी नोटिफाई कर सकती है, सर्विसेज भी नोटिफाई कर सकती है जिसके ऊपर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, ठीक है। बट गुड्स हमारे सिलेबस में नहीं है, गवर्नमेंट ने गुड्स भी नोटिफाई किए हुए हैं, सर्विसेज भी नोटिफाई किए गए हैं, बट गुड्स हमारे सिलेबस में नहीं है। तो गुड्स जो नोटिफाई किए गए हैं वो हमें याद नहीं रखने कौन कौन से गुड्स पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। हमें याद रखना है कि कौन कौन सी सर्विसेज पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, ऐसी कौन सी सर्विसेज हैं जिसके ऊपर टैक्स पे करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो रेसिपिएंट पे डाल दी गई है। तो चलिए ये हम अब डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सर्विसेज कौन कौन सी नोटिफाइड हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। तो बोल दिया गया कि अगर कोई सर्विसेज, अगर कोई सर्विसेज दी गई है बाय गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, अगर कोई गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी ने कोई सर्विसेज दी है, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी ने अगर कोई सर्विसेज दी है, तो ऐसे केस में किस चीज की, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की अगर सर्विसेज दी है ट्रांसपोर्टेशन एजेंसी ने, तो अगर उसने फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट नहीं किया है, अगर उस एजेंसी ने फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट नहीं किया है, तो ऐसे केस में अगर वो सर्विसेज प्रोवाइड करती है किसको, फैक्ट्री को, रजिस्टर्ड सोसाइटी को, कोऑपरेटिव सोसाइटी को, any registered person, any registered person, any body corporate, registered हो या अनरजिस्टर्ड हो, पार्टनर या एओपी, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, अगर इनमें से किसी भी व्यक्ति को अगर goods transport agency transportation of goods की सर्विसेज प्रोवाइड करती है और फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट नहीं करती है, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पर पे करेगा, जो रेसिपिएंट होगा। ये आठ लोग जो बोले गए हैं, अगर इनको सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है तो ये लोग ही टैक्स पे करेंगे डायरेक्टली गवर्नमेंट को रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर। अब सर बोलोगे सर इनके अलावा अगर किसी को सर्विसेज प्रोवाइड की गई है, अगर इनके अलावा किसी को सर्विसेज प्रोवाइड की गई है जीटीए के द्वारा, तो उसे एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। तो सर कौन कौन बचा? तो नॉर्मली जो इंडिविजुअल अनरजिस्टर्ड है, अगर अनरजिस्टर्ड है कोई इंडिविजुअल तो वो बच गया, और ऐसे केस में अगर उसने उसको कोई सर्विसेज प्रोवाइड कराई है जीटीए ने ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की, तो ऐसे केस में वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी, और जब एग्जेम्प्ट हो जाएगी तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म का क्वेश्चन ही अराइज नहीं होता। अब बोलोगे सर जीटीए कौन होता है? जीटीए ऐसा गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी होती है जो कंसाइनमेंट नोट इशू करती है, जो कंसाइनमेंट नोट इशू करती है। उसके बाद अब किस पे और एप्लीकेबल नहीं होगा, और किस पे एप्लीकेबल नहीं होगा गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाला कंसेप्ट। तो ये डिपार्टमेंट आपने बोला था कि कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन हो तो उसके ऊपर क्या लग जाएगा, RCM लग जाएगा। बट बोल दिया गया कि अगर कोई डिपार्टमेंट और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी या गवर्नमेंट एजेंसी, उन्होंने रजिस्ट्रेशन जो लिया है वो ओनली फॉर टीडीएस पर्पज लिया है। हम जाके पढ़ेंगे टीडीएस अंडर सेक्शन 51 क्या होता है, कि अगर सिर्फ टीडीएस के लिए उन्होंने रजिस्ट्रेशन लिया है तो ऐसे केस में उसे एग्जेम्प्ट कर दिया गया, और जब एग्जेम्प्ट ही कर दिया तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म का भी सवाल पैदा नहीं होता, तो उसे एग्जेम्प्ट कर दिया गया गुड्स ट्रांसपोर्टेशन एजेंसी की सर्विसेज को, अगर इन लोगों को प्रोवाइड की गई है। किसको, department, establishment of government, local authority, government agency, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन लिया है ओनली फॉर टीडीएस पर्पस। ठीक है, चलिए तो ये बात समझती है। और इसके बाद हमने एक और बात करी कि जीटीए जो जीटीए गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी है उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट कर ले। अगर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट करेगी तो उसके अंदर दो ऑप्शन है कि या तो वो 12% की रेट पे टैक्स पे करे, अगर 12% की रेट पे टैक्स पे करेगा जीटीए तो ऐसे केस में उसे आईटीसी भी मिल जाएगा, इनपुट टैक्स पे जो क्रेडिट मिल जाएगा उसे। और अगर वो पे करेगा टैक्स रेट 5% से तो ऐसे केस में उसे इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट नहीं मिलेगा, वो टैक्स रेट 5% पे टैक्स रेट पे कर सकता है। बट अगर वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट नहीं करता है जीटीए एजेंसी तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और 5% की रेट लगेगी, टैक्स रेट लगेगी, बट इसमें आईटीसी उसको नहीं मिलेगा क्योंकि टैक्सी सामने वाला पे कर रहा है, इसने टैक्सी पे नहीं किया तो RCM किस बात का इनपुट टैक्स, करेक्ट। तो लीगल सर्विसेज सेकंड पॉइंट आ जाता है, सेकंड पॉइंट आ जाता है कि अगर कोई लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है by individual advocate, senior advocate, firm of advocate और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, मतलब अगर सर्विसेज प्रोवाइड कराई है individual advocate, senior advocate, firm of advocate और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल ने, तो ऐसे केस में ऐसे केस में उस पर लग जाएगा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म अगर प्रोवाइड कराई गई है बिजनेस एंटिटी को, अगर प्रोवाइड कराई गई है बिजनेस एंटिटी को, अगर बिजनेस एंटिटी को ये सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है legal services by individual advocate, senior advocate, firm of advocate या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल ने, तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा और बिजनेस एंटिटी टैक्स पे करेगी। अगर कोई स्पॉन्सरशिप सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है, स्पॉन्सरशिप सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है बाय एनी पर्सन, किसी भी व्यक्ति ने स्पॉन्सरशिप सर्विसेज प्रोवाइड कराई हो, किसको, पार्टनरशिप फर्म को या बॉडी कॉर्पोरेट को, पार्टनरशिप फर्म या बॉडी कॉर्पोरेट को, तो उस पर क्या लग जाएगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, पार्टनरशिप और बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है। जैसे मान लो आ, कोई इवेंट रखा गया, कोई इवेंट रखा गया बाय एबीसी लिमिटेड, ठीक है, उसको स्पॉन्सर किया, उसको स्पॉन्सर किया जियो ने, ठीक है, जियो लिमिटेड, और जियो लिमिटेड क्या हो गई, बॉडी कॉर्पोरेट हो गई। तो ऐसे केस में अब जियो ने इसको 10 करोड़ रुपए पे किए स्पॉन्सर करने के लिए, ठीक है, तो ऐसे केस में सर्विसेज किसने प्रोवाइड कराई, एबीसी लिमिटेड ने, और सर्विस रेसिपिएंट कौन है, जियो लिमिटेड। तो ऐसे केस में जियो लिमिटेड इस पे टैक्स पे करेगा 10 करोड़ रुपए पे, किसको, गवर्नमेंट को। तो ये हो गई स्पॉन्सरशिप सर्विसेज। अगर किसी भी व्यक्ति ने किसी पार्टनरशिप फर्म या बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विस प्रोवाइड कराई है स्पॉन्सरशिप की, तो टैक्स कौन पे करेगा, रेसिपिएंट पे करेगा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में। अब अगर सर्विसेज प्रोवाइड की गई है by central government, state government, local authority to any business entity, अगर central government, state government, local authority ने अगर सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है किसी भी बिजनेस एंटिटी को, तो वहां पे क्या लग जाएगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, तीन सर्विसेज को छोड़ के। कौन से तीन सर्विसेज? अगर कोई पोस्टल डिपार्टमेंट की सर्विसेज है, कोई पोस्टल डिपार्टमेंट अगर सर्विसेज दे रहा है, आप कभी भी स्पीड पोस्ट कराने जाते हो तो आप उसका पैसा देते हो गवर्नमेंट को, ठीक है, तो ऐसे केस में क्या आपने कभी गवर्नमेंट को जाके अलग से टैक्स जमा करवाया है क्या? नहीं ना, आप तो स्पीड पोस्ट के ही अगर आप रिसीट देखोगे तो उसके अंदर टैक्स भी इंक्लूड होता है। अगर कोई transportation of goods and passenger किया है, government transportation of goods and passenger की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, मान लो इंडियन रेलवेज के थ्रू, तो इंडियन रेलवेज के थ्रू कभी भी आप टिकट खरीदते हो तो क्या टिकट पे आपने, टिकट खरीदने पे आपने क्या अलग से जीएसटी जाके गवर्नमेंट को जमा करवाया है? उस टिकट में ही इंक्लूड होता है, तो गवर्नमेंट आपसे रिकवर कर लेता है इंडियन रेलवेज, ठीक है। तो और सर्विसेज टू एयरक्राफ्ट और वेसल, अगर ये तीन सर्विसेज हैं तो ऐसे तीन सर्विसेज में फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही लगेगा, वो रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट आपसे GST कलेक्ट करेगा और गवर्नमेंट को जमा करवाएगा। बट इसके अलावा, इन तीन सर्विसेज के अलावा अगर कोई भी सर्विसेज गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड कराती है, अगर गवर्नमेंट ने आपको प्रोवाइड कराई है तो उसमें रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में बिजनेस एंटिटी को ही टैक्स पे करना पड़ेगा, बिजनेस एंटिटी को ही टैक्स पे करना पड़ेगा। उसके बाद अगर गवर्नमेंट ने सर्विसेज प्रोवाइड कराई है रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की, गवर्नमेंट के पास तो बहुत जमीन है, अगर जमीन रेंट पे दी है गवर्नमेंट ने टू एनी रजिस्टर्ड पर्सन, देखो ऊपर क्या था, ऊपर जो ये सर्विसेज थी वो बिजनेस एंटिटी को थी, तो जब यहां पे इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात आएगी तब हम बात करेंगे कि अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी रेंट पे दी है किसी रजिस्टर्ड पर्सन को, सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन को, तब उस पर क्या लग जाएगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म एप्लीकेबल हो जाएगा और RCM में टैक्स इसको पे करना पड़ेगा, उस रजिस्टर्ड पर्सन को टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मान लो कोलकाता म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक शॉप दी है आपको रेंट पे, तो ऐसे केस में जो आप उसको रेंट पे करोगे उस पर क्या लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, आपको खुद से टैक्स पे करना पड़ेगा क्योंकि वो लोकल अथॉरिटी में आ जाता है। ठीक है, उसके बाद अगर कोई टीडीआर, एफएसआई, डेवलपमेंट राइट्स, कोई जमीन पड़ी थी आपके पास, आपने बिल्डर को बिल्डर को राइट दे दिया कि आप इस जमीन पे बहुत सारी बिल्डिंग खड़ी कर लो, ठीक है, तो आपने इस जमीन के डेवलपमेंट राइट इसको ट्रांसफर कर दिए बिल्डर को, उसके बदले में बिल्डर ने आपको कुछ पैसा दिया, या फिर आपने इस जमीन को लॉन्ग टर्म लीज 30 साल या 30 साल से ऊपर के लिए लॉन्ग टर्म लीज पे दे दिया जमीन को फॉर कंस्ट्रक्शन, किसको दिया, प्रमोटर को, जो बिल्डर को प्रमोटर बोलते हैं। तो ऐसे केस में जो बिल्डर आपको पैसा पे करेगा उसके बदले में, तो आपने जो सप्लाई दी है उसके बदले में जो बिल्डर आपको पैसा पे करेगा उस पर GST कौन पे करेगा, बिल्डर ही पे करेगा। रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर, RCM के अंदर बिल्डर के ऊपर लायबिलिटी आएगी। उसके बाद कोई भी डायरेक्टर ने अगर कंपनी या बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विसेज दी है, किसी डायरेक्टर ने अगर कंपनी या बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विसेज दी है तो टैक्स कौन पे करेगा, वो कंपनी और body corporate reverse charge mechanism में। अब यहां देखना पड़ेगा कि डायरेक्टर ने जो सर्विसेज प्रोवाइड कराई है कहीं वो शेड्यूल 3 में तो फॉल नहीं करती। जैसे अगर डायरेक्टर को कोई सैलरी पे की गई है जिसपे टीडीएस अंडर सेक्शन 192 डिडक्ट किया गया है, इसका मतलब वो शेड्यूल 3 में फॉल करती है और उस पर टैक्स ही नहीं लगेगा क्योंकि वो सप्लाई नहीं होती, और जब टैक्स नहीं लगेगा तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म का भी सवाल पैदा नहीं होता। बट अगर वो शेड्यूल 3 में फॉल नहीं करती और डायरेक्टर ने सर्विसेज प्रोवाइड कराई है डायरेक्टर की कैपेसिटी में टू कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट, तो ऐसे में उस पर टैक्स कौन पे करेगा, कंपनी और body corporate reverse charge mechanism में टैक्स पे करेंगे। उसके बाद अगर कोई इंश्योरेंस एजेंट ने सर्विसेज दिया है इंश्योरेंस बिजनेस को, अगर इंश्योरेंस एजेंट ने सर्विसेज दिया है इंश्योरेंस बिजनेस को, इंश्योरेंस कंपनी करती है चाहे कोई भी करता है, इंश्योरेंस का काम करता है और उसको सर्विस दी है एजेंट ने, तो ऐसे केस में उस पर टैक्स कौन पे करेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में वो इंश्योरेंस बिजनेस वाला बंदा पे करेगा। मान लो एलआईसी का कोई एजेंट है और एजेंट ने कोई एजेंसी सर्विसेज प्रोवाइड कराई और एलआईसी ने उसको बीस हजार रुपए कमीशन दिया, तो ऐसे केस में उस बीस हजार रुपए पे टैक्स कौन पे करेगा, एलआईसी पे करेगा। ठीक है, अगर कोई रिकवरी एजेंट है, कोई रिकवरी एजेंट है, उसने banking company, financial institution, NBFC, किसी रिकवरी एजेंट ने अगर बैंकिंग कंपनी, एनबीएफसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को अगर कोई सर्विसेज प्रोवाइड कराई है तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, वो respective banking company, financial institution और एनबीएफसी, मतलब रेसिपिएंट टैक्स पे करेगा अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म।
उसके बाद अगर इंडिविजुअल डायरेक्टर सेलिंग एजेंट, देखो बैंक्स के डायरेक्ट सेलिंग एजेंट होते हैं, जब बैंक की बिहाफ पे ये डायरेक्ट सेलिंग एजेंट उनके प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं, जहां पे बैंक्स की रीच नहीं होती वहां पे डायरेक्ट सेलिंग एजेंट पहुंच के और उनके प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं। तो ऐसे केस में अगर कोई डायरेक्ट सेलिंग एजेंट इंडिविजुअल की कैटेगरी में है, इंडिविजुअल है मतलब पार्टनरशिप फर्म या बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है, इंडिविजुअल है, अगर इंडिविजुअल है और उसने सर्विसेज प्रोवाइड कराई है बैंकिंग कंपनी और एनबीएफसी, यहाँ पे सिर्फ बैंक और एनबीएफसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है, तो बैंकिंग और एनबीएफसी को अगर सर्विसेज प्रोवाइड कराई है तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? रेसिपिएंट पे करेगा, जो बैंकिंग कंपनी और एनबीएफसी जिसने इसकी सर्विसेज ली हैं, ठीक है। उसके बाद अगर कोई बिजनेस फैसिलिटेटर, अगर कोई बिजनेस फैसिलिटेटर सर्विसेज प्रोवाइड करता है किसको? बैंकिंग कंपनी को, सिर्फ और सिर्फ बैंक को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एनबीएफसी यहां पे कवर नहीं होता। अगर कोई बिजनेस फैसिलिटेटर ने सर्विस प्रोवाइड कराई है किसी बैंकिंग कंपनी को तो टैक्स कौन पे करेगा? वो बैंकिंग कंपनी पे करेगी under reverse charge mechanism as as banking company is the recipient of services, ठीक है, बिजनेस फैसिलिटेटर। अब एजेंट ऑफ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, ध्यान रखना, अगर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ने सर्विस प्रोवाइड कराई है बैंक को तब तो क्या होगा? फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही लगेगा, टैक्स कौन पे करेगा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ही। बट अगर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट का भी आगे एजेंट है, बैंक ने बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट को अपॉइंट किया, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ने आगे एजेंट को अपॉइंट किया, तो जो agent of business correspondent services किसको दे रहा है? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट को। तो ऐसे केस में इस वाली सर्विसेज पे एजेंट ने जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट को सर्विस दी है उस पे क्या लगेगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। और टैक्स कौन पे करेगा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट। सर्विसेज कौन रिसीव करेगा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट। तो ऐसे केस में टैक्स भी कौन पे करेगा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट टैक्स पे करेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, देखो अभी मैंने बैंक के तीन चार पॉइंट बताए, क्या सबसे पहले इंश्योरेंस एजेंट ने इंश्योरेंस सर्विस को दिया तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, रिकवरी एजेंट ने अगर बैंक एनबीएफसी एफआई को दिया तो रिवर्स मैकेनिज्म लगेगा। अगर इंडिविजुअल डायरेक्ट सेलिंग एजेंट है, ध्यान रखना अगर कहीं भी डायरेक्ट सेलिंग एजेंट की बात आती है तो देख लेना इंडिविजुअल है या कोई और है। अगर इंडिविजुअल है तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, अगर इंडिविजुअल नहीं है तो उसमें रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगेगा। अगर बिजनेस फैसिलिटेटर ने बैंकिंग कंपनी को सर्विसेज दी है तो उस पर क्या लगेगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। अगर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ने बैंक को दी है तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही लगेगा। और अगर एजेंट ऑफ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ने बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट को अगर सर्विस दी है तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। अब आरबीआई ने कोई ओवरसीइंग कमेटी बनाई, कोई ओवरसीइंग कमेटी बनाई, उसके कोई मेंबर हैं, अगर आरबीआई के ओवरसीइंग कमेटी के जो मेंबर हैं उन्होंने आरबीआई को जो सर्विसेज प्रोवाइड कराई हैं उस पर भी क्या लगेगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा और आरबीआई टैक्स पे करेगा। उसके बाद अगर कोई म्यूजिक कंपोजर है, फोटोग्राफर है, आर्टिस्ट है, ऑथर है, उन्होंने कोई ओरिजिनल वर्क किया है, कोई ओरिजिनल वर्क किया है, उन्होंने कोई म्यूजिक कंपोज किया है, उन्होंने कोई बुक लिखी है, या फिर उन्होंने कुछ ऐसा काम किया है जिसके कॉपीराइट उन्होंने ट्रांसफर कर दिए हैं, जिसके कॉपीराइट उन्होंने ट्रांसफर कर दिए किसको? म्यूजिक कंपनी को, प्रोड्यूसर को या पब्लिशर को, ठीक है, उसके कॉपीराइट्स ट्रांसफर कर दिए किसको? म्यूजिक कंपनी, प्रोड्यूसर और पब्लिशर को, उसके बदले में उन्हें कुछ पैसा मिल रहा है, तो ये जो सर्विस है ये भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में एप्लीकेबल हो जाएगी। और टैक्स कौन पे करेगा? वो म्यूजिक कंपनी, प्रोड्यूसर या फिर पब्लिशर, ठीक है। बट एक बात यहां पे ध्यान रखना, ऑथर को एक ऑप्शन दे दिया गया है, बाकी को नहीं है, कंपोजर, फोटोग्राफर, आर्टिस्ट को कोई ऑप्शन नहीं है। ऑथर के पास एक ऑप्शन है कि वो चाहे तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे कर सकता है, उसके लिए उसे कुछ कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेंगी। कंडीशन क्या क्या फुलफिल करनी पड़ेंगी? एक तो वो रजिस्टर होना चाहिए जीएसटी के अंदर, उसे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा और उसे एक डिक्लेरेशन फाइल करना पड़ेगा कि वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे कर रहा है। और उसके बाद एक बार उसने फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट कर लिया तो उसके एक साल तक उसे फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में ही टैक्स पे करना पड़ेगा, वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में वापस नहीं आ सकता। एक साल कहां से? जहां से उसने ऑप्शन को ऑप्ट किया है। और उसे इनवॉइस पे डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, इनवॉइस पे लिखना पड़ेगा कि उसने ये जो है, ये जो इनवॉइस है उस पे फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे कर रहा है ऑथर, या डिक्लेरेशन इनवॉइस पे भी उसे देना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री है सिक्योरिटी सर्विसेज। अगर कोई सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है by way of supply of security personnel, security personnel supply करके अगर जो सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइड की गई है तो ऐसा किसने किया है? Any person other than body corporate. अगर सप्लायर है any person other than body corporate, body corporate है तो यहां पे कवर नहीं होगा, वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। अगर सप्लायर है any person other than body corporate और उसने सर्विसेज प्रोवाइड कराई है टू एनी रजिस्टर्ड पर्सन, और सर्विसेज भी किसको दी है? रजिस्टर्ड पर्सन को दी है, तो यहां पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और टैक्स कौन पे करेगा? रजिस्टर्ड पर्सन पे करेगा। बट ध्यान रख लेना यहां पे भी दो एक्सेप्शन है कि अगर आपने गवर्नमेंट लोकल अथॉरिटी की स्टैब्लिश गवर्नमेंट एजेंसी या लोकल अथॉरिटी को सर्विसेज प्रोवाइड कराई है जिसने रजिस्ट्रेशन लिया है सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, टीडीएस अंडर सेक्शन 51 के लिए, तो ऐसे केस में यहां पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगेगा, उसे फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में ही टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर उसने सर्विसेज प्रोवाइड कराई है किसको, कॉम्पोजिशन रजिस्टर्ड पर्सन को, अगर कॉम्पोजिशन में रजिस्टर्ड पर्सन था तो ऐसे में भी फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, composition registered person tax pay नहीं करेगा। तो सिक्योरिटी सर्विसेज अगर प्रोवाइड करी जा रही है by anyone other than body corporate to registered person, तो वहां पे क्या लग जाएगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। उसके बाद अगर आपने कोई मोटर व्हीकल रेंट पे लिया है, अगर आपने कोई मोटर व्हीकल रेंट पे लिया है पैसेंजर्स के लिए, मतलब पैसेंजर्स कैरी करने के लिए, ना कि गुड्स कैरी करने के लिए, ठीक है, अगर आपने रेंट पे मोटर व्हीकल लिया है और उसके जो रेंट दे रहे हो आप, उसमें फ्यूल कॉस्ट भी इंक्लूडेड है, उस रेंट में फ्यूल कॉस्ट भी इंक्लूडेड है। मैंने तो सामने वाले को बोला कि बॉस मैं एक किलोमीटर का तेरे को पंद्रह रुपए किलोमीटर दूंगा, ठीक है, अब फ्यूल भरवाना भी तेरी जिम्मेवारी, सब कुछ करना तेरी जिम्मेवारी, मैं तो एक किलोमीटर अगर गाड़ी चलेगी तो पंद्रह रुपए तुझे दे दूंगा, ठीक है, मेरी गाड़ी चली पांच सौ किलोमीटर तो मैंने उसको पिचहत्तर सौ रुपए दे दिए। अगर ऐसा कुछ कॉन्ट्रैक्ट किया है जिसमें चलाने वाला भी वही है और उसका फ्यूल कॉस्ट भी उसका इंक्लूडेड है, तो सारा कुछ उसका है, बट मैं सिर्फ एक कंसिडरेशन देने वाला हूं जिसमें सब कुछ इंक्लूडेड है। अगर ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड कराई है किसने, बॉडी कॉर्पोरेट ने, अगर प्रोवाइड कराई है बॉडी कॉर्पोरेट ने, सर्विस प्रोवाइडर कौन है, बॉडी कॉर्पोरेट है, तो ऐसे केस में फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, वो बंदा ही पे करेगा, सप्लायर ही टैक्स पे करेगा। अगर provided by other than body corporate, अगर supplier other than body corporate है और सप्लाई की गई है, सर्विस रेसिपिएंट कौन है, बॉडी कॉर्पोरेट, मतलब सर्विसेज प्रोवाइड करने वाला अदर देन बॉडी कॉर्पोरेट है बट सर्विसेज रिसीव करने वाला बॉडी कॉर्पोरेट है, तो ऐसे केस में सप्लायर के पास दो ऑप्शन है, या तो वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट करे, अगर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट करता है तो 12% की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा सप्लायर को। अगर वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ऑप्ट नहीं करता है तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और 5% की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा किसको, रेसिपिएंट ऑफ सर्विस को, जो बॉडी कॉर्पोरेट था, करेक्ट। और अगर सप्लायर भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है और रेसिपिएंट भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है तो ऐसे केस में क्या लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में सप्लायर को टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये कुछ बात हो गई। नेक्स्ट एंट्री हो गई सिक्योरिटी लेंडिंग सर्विसेज। हमने बात करी थी सप्लाई चैप्टर में कि जब कोई सिक्योरिटी को रेंट पे दिया जाता है तो वो सप्लाई के स्कोप में आ जाता है, क्योंकि वो परचेज या सेल ऑफ सिक्योरिटी नहीं है, वो क्या है, रेंट पे दिया है आपने। तो जो रेंट मिलेगा, लैंडिंग फीस मिलेगी, उसके ऊपर GST कौन पे करेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में जो उन सिक्योरिटीज को रिसीव करता है, उन सॉरी उन सिक्योरिटीज को बोरो कर रहा है थोड़े टाइम के लिए और लैंडिंग फीस पे कर रहा है, जो सिक्योरिटी बोरोअर है वो टैक्स पे करेगा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में। अगर कोई रेजिडेंशियल ड्वेलिंग आपने रेंट पे दी है, अगर कोई रेजिडेंशियल रहने वाला घर आपने रेंट पे दिया है किसी को, अगर रेंट पे दिया है किसको, रजिस्टर्ड पर्सन को। अब रहने वाला घर आपने भले ही रहने के लिए दिया हो या रहने वाला घर आपने किसी को बिजनेस के लिए दिया हो, तो रेजिडेंशियल ड्वेलिंग भले ही आपने रेजिडेंशियल पर्पस के लिए दिया हो, भले ही कॉमर्शियल पर्पस के लिए दिया हो, किसको, रजिस्टर्ड पर्सन को, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, वो रजिस्टर्ड पर्सन पे करेगा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर। इतनी बात समझे? तो ये वाला पॉइंट ध्यान से देख लेना। अगर आपने कोई रेजिडेंशियल ड्वेलिंग रेंट पे दिया है रजिस्टर्ड पर्सन को, भले ही कॉमर्शियल पर्पस के लिए भले ही रहने के लिए, ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, रजिस्टर्ड पर्सन ही टैक्स पे करेगा। उसके बाद कुछ सर्विसेज है जो आईजीएसटी में नोटिफाई की गई हैं, कुछ सर्विसेज आईजीएसटी में नोटिफाई की गई हैं। ऊपर वाली जो सर्विसेज थी वो सीजीएसटी में भी लगेगा और आईजीएसटी में भी लगेगा, दोनों में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। नीचे कुछ दो सर्विसेज हैं जो कि इंटरस्टेट सप्लाई से रिलेटेड हैं, इसलिए उन्हें सिर्फ आईजीएसटी में नोटिफाई किया गया। कौन कौन सी हैं? Services by person located in non taxable territory. अगर कोई सप्लायर है वो आउटसाइड इंडिया का है और उसने सर्विसेज प्रोवाइड कराई to any person other than non taxable online investment. मान लो नेटफ्लिक्स है, नेटफ्लिक्स ने सर्विसेज प्रोवाइड कराई एक तो किसी बिजनेस को जो कि रजिस्टर्ड है या टैक्सेबल है, टैक्सेबल पर्सन है। टैक्सेबल पर्सन कौन होता है? जो या तो रजिस्टर्ड है या फिर रजिस्टर्ड होने के लिए लायबल है या फिर अदरवाइज। तो अगर तो कोई टैक्सेबल पर्सन को सर्विसेज प्रोवाइड कराई है आउटसाइड इंडिया से, तो ऐसे केस में क्या लगेगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। बट अगर आउटसाइड इंडिया से सर्विसेज प्रोवाइड कराई गई है नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रेसिपेंट को, नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रेसिपेंट मतलब मैं ऑनलाइन कोई सर्विसेज ले रहा हूं और मैं नॉन टैक्सेबल हूं। जैसे अगर मैं एज ए इंडिविजुअल मैं कोई नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन चार्ज करवाता हूं, ठीक है, तो अब मैं नेटफ्लिक्स की सर्विसेज ले रहा हूं ऑनलाइन। अब मैं सिर्फ क्योंकि मैंने नेटफ्लिक्स से सर्विसेज ली है, इसका मतलब ये तो नहीं मैं गवर्नमेंट को टैक्स पे करूंगा डायरेक्टली रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अगर आउटसाइड इंडिया का कोई सप्लायर सर्विस प्रोवाइड करता है किसको, Other than non taxable online recipient, मेरे जैसे लोगों को छोड़ के अगर कोई नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रेसिपिएंट को छोड़ के अगर किसी पर्सन को सप्लाई करता है तो ऐसे केस में क्या लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, इंडिया वाले बंदे को टैक्स पे करना पड़ेगा। बट अगर नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रेसिपिएंट है तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगेगा, ठीक है। तो जो इंडिया वाला बंदा होगा वो टैक्स पे करेगा, क्यों? क्योंकि बाहर वाले को पकड़ने से अच्छा इंडिया वाले को पकड़ लो, वो टैक्स पे कर देगा, ठीक है। और बात करते हैं आईजीएसटी में सेकंड एंट्री है कि अगर कोई आउटसाइड इंडिया वाली कंपनी है उससे आपने क्या कराया है, ट्रांसपोर्टेशन करवाया है, ट्रांसपोर्टेशन करवाया है बाहर से माल लाने के लिए, आपने ऑस्ट्रेलिया से माल मंगवाया इंडिया, तो यहां से जो ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज ली है वो आपने आउटसाइड इंडिया वाले किसी सप्लायर से ली है, तो ऐसे केस में ऐसे केस में उसके ऊपर टैक्स कौन पे करेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में इंपोर्टर पे करेगा, जो इंपोर्टर जिसने ये सर्विसेज ली हैं, ठीक है। अब ये वाली सारी पॉइंट्स थी जो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में बोला गया था कि अगर ये ये वाली सर्विसेज आपने ली हैं तो इस पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना पड़ेगा। अब इसके लिए कुछ बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी आपको कि जब भी आप गुड्स ट्रांसपोर्टेशन थ्रू रोड की बात करोगे तो ऐसे केस में रेसिपिएंट कौन होगा, कौन रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करेगा। ध्यान रखना, जो भी जीटीए को उसका भाड़ा पे कर रहा है, जो भी जीटीए को उसका फ्रेट पे कर रहा है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के लिए, वही बंदा क्या कहलाएगा, रेसिपिएंट कहलाएगा। Recipient shall be person liable to pay freight, जो फ्रेट पे करेगा जीटीए को। दूसरी बात, बॉडी कॉर्पोरेट हमने जो वर्ड यूज किया बार बार, तो बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब क्या होता है? बॉडी कॉर्पोरेट मतलब ऐसी कोई इनकॉर्पोरेटेड एंटिटी जिसका कोई सेपरेट एग्जिस्टेंस हो, जैसे लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप कंपनी हो गया, उसमें इंडिया में इनकॉर्पोरेटेड कंपनी भी इंक्लूड है और आउटसाइड इंडिया भी अगर कोई कंपनी इनकॉर्पोरेट हो रही है तो उसे भी क्या निकाल बोला जाएगा, बॉडी कॉर्पोरेट बोला जाएगा। मतलब फॉरेन कंपनी का भी बॉडी कॉर्पोरेट में इंक्लूड किया जाता है। बट हाँ, इसमें registered cooperative society, cooperative society भले ही रजिस्टर्ड हो तो भी उसको इसमें इंक्लूड नहीं किया जाएगा बॉडी कॉर्पोरेट में। हमने जहां भी पार्टनरशिप वर्ड का यूज किया, जहां भी हमने पार्टनरशिप फर्म का वर्ड का यूज किया, तो ऐसे केस में वहां पे एलएलपी भी इंक्लूडेड माना जाएगा, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म में एलएलपी को भी इंक्लूड माना जाएगा। अब अगर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म होता है तो किसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इनवॉइस इशू करे? तो अगर तो सप्लायर रजिस्टर्ड है तो इनवॉइस कौन इशू करेगा, सप्लायर इशू करेगा। और अगर सप्लायर रजिस्टर्ड नहीं है तो इनवॉइस कौन इशू करेगा, रेसिपिएंट इशू करेगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं सारी सप्लाईज ऐसी कर रहा हूं जो सारी RCM में चार्जेबल हैं, मैं सप्लायर हूं, मैं सारी सप्लाईज ऐसी कर रहा हूं कि जो RCM में चार्जेबल है सामने वाला टैक्स पे करेगा, तो इसका मतलब मेरे को कोई टैक्स पे नहीं करना, तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की भी जरूरत नहीं है। और अगर मैं ऐसा व्यक्ति हूं, मैं कोई सप्लाई ले रहा हूं एज अ रेसिपिएंट और उस पर मेरे को रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना है, तो भले ही मैं लायबल नहीं हूं रजिस्टर होने के लिए, बट अगर मुझे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना है तो टैक्स पे करने के लिए मुझे रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेना पड़ जाएगा अगर मैं RCM में कोई सप्लाई ले रहा हूं।
ये बात है ध्यान रखना। उसके बाद ये बात हुई रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म की कि कहां पे जो सर्विसेज देगा तो रेसिपिएंट टैक्स पे करेगा, ये कौन कौन सी नोटिफाइड सर्विसेज हैं इसकी हमने बात करी। अब हम बात करेंगे, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर की। इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर की, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर कौन होता है? क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर सप्लायर होता है या रेसिपिएंट होता है? देखो उबर का एग्जांपल लेते हैं। अब उबर है, उबर ने एक प्लेटफॉर्म दे रखा है, उबर ने एक प्लेटफॉर्म दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे जो कारें चलाते हैं ना बंदे, वो रजिस्टर्ड हैं। रजिस्टर्ड है कौन? ड्राइवर्स। तो ये तो क्या हो गए, सप्लायर हो गए, क्योंकि सप्लाई कौन प्रोवाइड कराता है, ट्रांसपोर्टेशन कौन करता है, ये सप्लायर करते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे लोग रजिस्टर्ड हैं उबर पे जो कि इसकी सर्विसेज लेते हैं, तो रेसिपिएंट होते हैं। तो मतलब उबर ना तो सप्लायर है ना रेसिपिएंट है, क्योंकि उबर तो अपनी गाड़ी नहीं चलाता, गाड़ी तो इस पे जो रजिस्टर्ड सप्लायर हैं वो गाड़ी चलाते हैं। उबर तो सिर्फ क्या करता है, उस प्लेटफॉर्म को मैनेज करता है, उस उबर नाम के ऐप को मैनेज करता है जहां पे सप्लायर भी रजिस्टर्ड है और रेसिपिएंट भी रजिस्टर्ड है। तो ऐसे व्यक्ति को क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। तो any person who owns, manage और operate an electronic platform for supply of goods and services, उसे क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर बोलते हैं। वो खुद ना तो सप्लायर होता है ना ही क्या होता है, रेसिपिएंट होता है। तो अगर सप्लायर टैक्स पे करे तो उसे बोलते हैं फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म, अगर रेसिपिएंट टैक्स पे करे तो उसे बोलते हैं reverse charge mechanism. But government ने यहां पे एक और पॉइंट लेके आई कि गवर्नमेंट ने बोला कि गवर्नमेंट के पास पावर है टू नोटिफाई, गवर्नमेंट के पास पावर है नोटिफाई करने की सर्विसेज, सर्विसेज नोटिफाई करने की कि जिन सर्विसेज पे टैक्स कौन पे करेगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर पे करेगा। अब देखो ना तो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर सप्लायर है ना ही रेसिपिएंट है, फिर भी गवर्नमेंट ने बोल दिया कि हम चाहें तो कौन कोई सर्विसेज नोटिफाई कर सकते हैं और हम ECO को लायबल कर सकते हैं टैक्स पे करने के लिए। ECO को लायबल कर सकते हैं, ECO इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर जो उस प्लेटफॉर्म को ओन, मैनेज या ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। अब कौन कौन सी सर्विसेज को नोटिफाई किया गया, अब कौन कौन सी सर्विसेज को नोटिफाई किया गया, तो सर्विसेज अभी तक चार नोटिफाई की गई हैं। उसमें से फर्स्ट है passenger transportation services, passenger transportation. तो अगर कोई भी पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज दी गई है, अगर कोई भी पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज दी गई है, अब वो चाहे रेडियो टैक्सी के थ्रू हो, मोटर कैब के थ्रू हो, मैक्सी कैब के थ्रू हो, मोटरसाइकिल के थ्रू हो, या ओमनी बस के थ्रू हो, या अदर मोटर व्हीकल के थ्रू, अगर कोई पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज दी गई है थ्रू ECO, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, वही इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर पे करेगा जिसके थ्रू ये सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं, जैसे ओला हो गया, उबर हो गया, रैपिडो हो गया, एटसेट्रा, ठीक है। अगर मान लो अकोमोडेशन सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं, अकोमोडेशन सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं रेजिडेंशियल और लॉजिंग पर्पस के लिए, मतलब आपको रहने के लिए होटल बुक करवा रहे हो, होटल बुक करवा रहे हो जैसे ओयो के थ्रू बुक करवा रहे हो, या फिर एयरबीएनबी के थ्रू बुक करवा रहे हो, या फिर अगोडा के थ्रू बुक करवा रहे हो, बुकिंग डॉट कॉम के थ्रू बुक करवा रहे हो, तो ऐसे बहुत से प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू आप बुकिंग कर सकते हो आपके होटल में रुकने के लिए, ठीक है। तो अगर ऐसी आपने कोई अकोमोडेशन रिलेटेड सर्विसेज ली है रेजिडेंशियल लॉजिंग पर्पस के लिए, तो ऐसे केस में देखना पड़ेगा कि क्या जो सप्लायर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, मतलब जो होटल्स वगैरह सर्विस प्रोवाइड करने हैं, क्या वो लाइबल टू रजिस्टर है।
अगर वो लायबल टू रजिस्टर है तो टैक्स कौन पे करेगा? वो सप्लायर ही टैक्स पे करेगा। बट अगर जो सप्लाई प्रोवाइड कराने वाले जो होटल्स वगैरह हैं, अगर वो रजिस्टर नहीं है, अगर वो लायबल टू रजिस्टर नहीं है, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, जिसके थ्रू ये सर्विसेज प्रोवाइड की गई है, जैसे ओयो, एयरबीएनबी एटसेट्रा। उसके बाद अगर कोई हाउसकीपिंग सर्विसेज है, हाउसकीपिंग सर्विसेज जैसे प्लम्बिंग का काम हो गया, कारपेंटिंग का काम हो गया, इलेक्ट्रिशियन का काम हो गया, अगर ये सारी सर्विसेज किससे ली है आपने? किसी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू, अर्बन क्लैप के थ्रू, है ना। अर्बन क्लैप एक प्लेटफॉर्म है जहां से आप ये सर्विसेज ले सकते हो। अब वहां पे क्या है, कुछ मैकेनिक रजिस्टर हैं, अब वो मैकेनिक आएंगे और अपना काम करके जाएंगे। अब ऐसा तो नहीं अर्बन क्लैप वाला आएगा और वो काम करके जाएगा, उस पर जो मैकेनिक रजिस्टर है वो आपके यहाँ पे काम करके जाएंगे। तो देखना पड़ेगा कि क्या वो मैकेनिक रजिस्टर है। अगर वो मैकेनिक लायबल टू रजिस्टर है, अगर वो मैकेनिक लायबल टू रजिस्टर है जो एक्चुअल में सप्लाई प्रोवाइड कर रहा है, अगर सप्लायर लायबल टू रजिस्टर है तो टैक्स कौन पे करेगा? वो सप्लायर पे करेगा जिसने आपको सर्विसेज प्रोवाइड करी है। और अगर मान लो सप्लायर लायबल टू रजिस्टर नहीं है, अगर सप्लायर लायबल टू रजिस्टर नहीं है तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? ऐसे केस में टैक्स पे करेगा वो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। अगर सप्लायर लायबल टू रजिस्टर नहीं है तो गवर्नमेंट ने बोला टैक्स तो पे करना पड़ेगा बॉस, किसको पे करना पड़ेगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर जिसके थ्रू वो सर्विसेज ली हैं, जैसे अर्बन क्लैप, ठीक है। फिर कोई रेस्टोरेंट सर्विसेज अगर प्रोवाइड की गई हैं थ्रू ECO, रेस्टोरेंट सर्विसेज मतलब फूड डिलीवरी वगैरह अगर करवाई गई है किसी ECO के थ्रू, जैसे जोमेटो स्विगी के थ्रू, है ना, तब हमें देखना पड़ेगा कि जिसने ये फूड सर्विसेज हमने जिस होटल से मंगवाया है क्या वो स्पेसिफाइड प्रीमाइस है। अगर वो स्पेसिफाइड प्रीमाइस है तो टैक्स वो पर्टिकुलर होटल या रेस्टोरेंट ही पे करेगा। अगर वो स्पेसिफाइड प्रीमाइस नहीं है तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, मतलब जोमेटो या स्विगी वगैरह जो भी है। अब स्पेसिफाइड प्रीमाइस क्या होता है? स्पेसिफाइड प्रीमाइस ऐसा होटल होता है, ऐसा रेस्टोरेंट या होटल होता है, अगर आप वहां पे रात में रुकोगे या फिर दिन में रुकोगे तो उनका जो रूम का रेट है, रूम टैरिफ रेट है, वो अगर 7500 पर डे से ज्यादा है, मतलब वहां पे रुकने का जो एक्सपेंस है वो 7500 पर डे से ज्यादा लेते हैं, इसका मतलब वो बड़ा होटल है, और बड़ा होटल है तो टैक्स भी वो खुद ही पे करेगा। अगर मैंने जोमेटो स्विगी के थ्रू अगर मान लो सामान मंगवा लिया ताज से, ताज से कुछ खाने का सामान मंगवा लिया और ताज में रूम का रेंट 7500 से ज्यादा है, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? वो ताज ही पे करेगा। और अगर मान लो वो स्पेसिफाइड प्रीमाइस नहीं है, उसका रूम रेंट 7500 कम है, तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा? जोमेटो और स्विगी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर हैं वो टैक्स पे करेंगे। अब और बोल दिया गया कि अगर नोटिफाइड सर्विसेज है तो टैक्स कौन पे करेगा? ECO पे करेगा, अगर वो इंडिया में एग्जिस्ट करता है। जैसे ओला है, इंडिया की कंपनी है, इंडिया में एग्जिस्ट करती है, ओयो है, इंडिया में एग्जिस्ट करता है, तो यहाँ पे इनको टैक्स पे करना पड़ेगा। अब मान लो अगर वो इंडिया में एग्जिस्ट नहीं करते, जैसे उबर वगैरह है, मान लो इंडिया में नहीं है ऐसे केस में, तो ऐसे केस में उनको अपना पर्सन अपॉइंट करना पड़ेगा जो उन्हें रिप्रेजेंट करता हो, एक ऐसा आदमी अपॉइंट करना पड़ेगा जो रिप्रेजेंट करे उस उबर को, है ना, या कोई भी कंपनी जो प्लेटफॉर्म चला रही है। उसके बाद अगर मान लो वो बंदा भी यहाँ पे नहीं है जो उनको रिप्रेजेंट करे, तो ऐसे केस में उनको एक बंदा अपॉइंट करना पड़ेगा जो उनको यहाँ पे रिप्रेजेंट करे और टैक्स पे करे उनके बिहाफ पे।
ठीक है। और अगर सर्विसेज नोटिफाइड नहीं है तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, सप्लायर पे करेगा। और टीसीएस कौन कलेक्ट करेगा, ECO TCO collect, TCS collect करेगा अंडर सेक्शन 52। ये अपन टीडीएस टीसीएस के चैप्टर में जाके डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी इसके लिए सिर्फ एक और चीज ध्यान रखना कि जब टैक्स कौन पे कर रहा है, ECO पे कर रहा है, इसका मतलब टैक्स भी कौन कलेक्ट कर रहा है, ECO कलेक्ट कर रहा है, तो टैक्स इनवॉइस कौन इशू करेगा, ECO ही करेगा। बट ध्यान रखना, भले आपने सर्विसेज ECO के थ्रू प्रोवाइड करी है और उस पर टैक्स किसने पे कर दिया, ECO ने पे कर दिया, फिर भी ये किसके टर्नओवर में आएगा, सप्लायर के टर्नओवर में ऐड होगा, सप्लायर के एग्रीगेट टर्नओवर में ऐड होगा। भले ही ECO ने टैक्स पे कर दिया, सरकार ने टैक्स पे करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे डाल दी, ECO पे डाल दी, बट सेल तो उस सप्लायर की है ना जिसने आपको सर्विसेज प्रोवाइड की है, सेल तो उसी बंदे की है जिसने आपको सर्विसेज प्रोवाइड की है। तो ऐसे केस में टर्नओवर सप्लायर में ही इंक्लूड होगा, ECO के टर्नओवर में इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपना टॉपिक है Composition Levy. Composition Levy क्या है, एक ऑप्शनल स्कीम है, वॉलंटरी स्कीम है। किसके लिए? देखो ये छोटे मोटे बिजनेसमैन क्या बोल रहे थे कि बोल रहे थे कि यार बॉस हमें तो अब 20 लाख से ऊपर जैसे ही हमारा टर्नओवर जाता है तो हमें क्या करना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। अब हम हैं छोटे मोटे व्यापारी, हमारा मान लो है टर्नओवर है 50 लाख, ठीक है। अब 50 लाख में हमारा तो मार्जिन है 10%, तो हमारे तो बचती है 5 लाख रुपए। अब 5 लाख रुपए बचते हैं, उसमें से भी हमें जीएसटी के इतने सारे कंप्लायंस करने पड़ते हैं, रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है और इतनी माथापच्ची करनी पड़ती है, हर एक इनवॉइस रखना पड़ता है, हर एक को इनवॉइस इशू करना पड़ता है। तो बॉस क्या करें, तो हमारे दिक्कत है, हमें तो जीएसटी में बहुत दिक्कत आ जाएगी। तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि सर हमारे लिए कोई रिलैक्सेशन दे दो। तो गवर्नमेंट बोली कोई बात नहीं, आप छोटे मोटे व्यापारी हो, आपको इतना पैसा नहीं बनता है तो कोई बात नहीं, आपके कंप्लायंसेस बर्डन कम कर देते हैं, आपको रजिस्ट्रेशन तो करवाना पड़ेगा बट आपके कंप्लायंसेस बर्डन हम कम कर देते हैं। तो उन्होंने कॉम्पोजिशन स्कीम लेके आए जिसमें बोला कि भैया आपको इतना इनवॉइस वाइज चीजें करने की जरूरत नहीं है, इसमें हम क्या करेंगे, आपका टर्नओवर देखेंगे, आपका टर्नओवर कितना है, उसके ऊपर डायरेक्टली एक रेट बता देंगे। मान लो 2% रेट है तो 2% की रेट पे आप तो टैक्स पे कर देना, बात खत्म। मतलब आपको कोई इनवॉइस वाइज डिटेल वगैरह रखने की जरूरत नहीं है, आपको कोई इनवॉइस वाइज टैक्स लगाने की जरूरत नहीं है। मान लो कोई बंदा 4 सामान बेचता है, नॉर्मल रिटेल स्टोर पे बहुत सारे टाइप के सामान होते हैं, तो मान लो 4 सामान बेचता है तो इनको 4 पे अलग अलग रेट लगाने की जरूरत नहीं है। आप तो जितना टोटल टर्नओवर होगा ना उस टर्नओवर पे एक ही रेट पे टैक्स पे कर देना और आपको बहुत ही सिंपल हो जाएगा ये काम, आपको और कोई कंप्लायंस नहीं करनी। बट हाँ ध्यान रखना, आपके लिए हम चीजें सिंपल कर रहे हैं, आपके लिए टैक्स रेट भी बहुत कम देंगे और चीजें भी सिंपल करेंगे, तो उसके लिए आपको भी कुछ त्याग करना पड़ेगा। क्या त्याग करना पड़ेगा बिजनेसमैन को? तो बोल दिया गया कि अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम में आओगे, अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम में आओगे तो आपको जो आपने इनपुट्स लिए हैं सप्लाई करने के लिए, वो इनपुट्स पे, वो इनपुट्स पे, इनपुट सर्विसेज पे, कैपिटल गुड्स पे आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, आप इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं ले पाओगे आपको। और दूसरी बात और, जब आप जो टैक्स पे करोगे टर्नओवर पे, हमने बोला कि टर्नओवर इनटू टैक्स रेट करके आप टैक्स पे कर देना, तो अब जो टैक्स पे करोगे वो आप सामने वाले कंज्यूमर से भी वसूल नहीं कर सकते। जैसे मैंने बोला था कि नॉर्मली क्या होता है, जो सप्लायर होता है वो कंज्यूमर से टैक्स वसूल करता है और गवर्नमेंट को जमा करवा देता है। बट यहां पे बोल दिया गया अगर आपने कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट कर ली तो ऐसे केस में आप सामने वाले से टैक्स भी नहीं वसूल कर सकते, आपको जितना भी टैक्स पे करना है वो अपनी जेब से पे करना पड़ेगा। और अगर इनपुट पे आपने कोई टैक्स पे किया है तो उसका भी आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा। बट यहां पे टैक्स रेट्स बहुत ही कम होती हैं, बहुत ही कम होती हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है बोला है। बोला है कि अगर कोई व्यक्ति गुड्स में डील करता है, अगर कोई व्यक्ति गुड्स में डील करता है, मतलब गुड्स का मैन्युफैक्चरर है या ट्रेडर है, या फिर सर्विसेज कौन सी प्रोवाइड करता है, restaurant services, only on only restaurant services, तो ऐसे केस में अगर उसका turnover doesn't exceed, aggregate turnover does not exceed 1.5 crore in preceding financial year, तो देखो 1.5 करोड़ नॉर्मल स्टेट्स के लिए और स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में, स्पेशल कैटेगरी स्टेट कितने थे, 11 स्पेशल कैटेगरी स्टेट थे, उसमें से 8 ऐसे स्पेशल कैटेगरी स्टेट हैं जहां पे ये टर्नओवर लिमिट कितनी एप्लीकेबल होगी, 75 लाख होगी in the preceding financial year. अगर आपका टर्नओवर इन लिमिट से नीचे है तो ऐसे केस में आप कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट कर सकते हो और स्पेसिफाइड रेट्स पे टैक्स पे कर सकते हो। अब कौन सी लिमिट कितने पे, किस पे लगेगी, देखो हमने 11 स्पेशल कैटेगरी स्टेट पढ़े थे, ठीक है, उनमें से जो हमने 8 स्पेशल कैटेगरी स्टेट पढ़े थे नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड, अरुणाचल, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, उत्तरा सॉरी नागालैंड, मिजोरम और आसाम, ठीक है। तो ऐसे केस में उनमें से सिर्फ और सिर्फ आसाम जो है ना उसके ऊपर 1.5 करोड़ की लिमिट लगेगी। बाकी के जो 7 स्टेट हैं नॉर्थ ईस्ट वाले, अरुणाचल, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड, उन पे लिमिट लगेगी 75 लाख रुपए की। और हमने 3 पहाड़ी इलाकों की बात करी थी, एक हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश पे तो लिमिट लगेगी 1.5 करोड़ की, बट उसमें से जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड है उस पे जो लिमिट लगेगी वो 75 लाख रुपीस की लिमिट लगेगी। 75 लाख या 1.5 करोड़ से जैसे आपका टर्नओवर ऊपर जाएगा आप कॉम्पोजिशन के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे। तो आपको देखना है कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में आपका 1.5 करोड़ या 75 लाख तक ही टर्नओवर था, अगर था तो आप कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट कर सकते हो और स्पेसिफाइड रेट पे टैक्स पे कर सकते हो, कम टैक्स रेट पे कर सकते हो। उसके बाद अब जो लोग एलिजिबल नहीं है अंडर सेक्शन 10(1) 10(2), अब देखो 10(1) 10(2 में बोला था कि जो लोग मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडर हैं गुड्स के या फिर रेस्टोरेंट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। अब मान लो कोई ऐसा व्यक्ति है जो रेस्टोरेंट सर्विस नहीं प्रोवाइड कर रहा, उसके अलावा कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो ऐसे केस में उसके लिए बोल दिया गया कि आपके लिए कोई दूसरी स्कीम है, स्कीम है अंडर सेक्शन 10(2A, ठीक है। बोल दिया गया कि अगर आपका aggregate turnover does not exceed 50 lakh, अगर आपका टर्नओवर 50 लाख से एक्सीड नहीं करा पिछले फाइनेंशियल ईयर में, तो आप ऑप्ट कर सकते हो ये वाली composition scheme under section 10(2A। जो पहले वाली कॉम्पोजिशन स्कीम थी वो थी 10(1 और 10(2 में, और ये वाली जो दूसरी स्कीम है वो है 10(2A में आ जाएगी।
तो इसमें जो लिमिट है वो 50 लाख रुपए है। ऊपर वाली में कितना था, 1.5 करोड़ और 75 लाख। और ये टेन टू ए कब ले सकते हो, जब आप एलिजिबल नहीं हो अंडर सेक्शन 10(1 10(2 वाली स्कीम में, तो आप टेन टू ए में फॉल कर सकते हो, अनलेस आप सिर्फ और सिर्फ आपका जो टर्नओवर है वो 50 लाख तक ही होना चाहिए, तभी आप इस कॉम्पोजिशन स्कीम को ले सकते हो। अब हम एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर बात करें तो एग्रीगेट टर्नओवर होता क्या है, एग्रीगेट टर्नओवर क्या ऐसी बला है। देखो टर्नओवर मतलब आपका सेल, तो बोल दिया गया एग्रीगेट टर्नओवर होता है ऑल इंडिया बेसिस पे पर्सन हैविंग सेम पैन। तो aggregate turnover all India basis पे कैलकुलेट किया जाता है। जैसे मान लो एबीसी लिमिटेड है, एबीसी लिमिटेड है, उसके तीन जगह प्लेस है, राजस्थान में है, हरियाणा में है और पंजाब में है। तो तीनों स्टेट्स का जो जो टर्नओवर है वो सारा टर्नओवर ऐड करेंगे और वो क्या हो जाएगा, एग्रीगेट टर्नओवर हो जाएगा। मतलब एक ही बंदे के जितने भी बिजनेस हैं, सब बिजनेस के टर्नओवर्स को टोटल करने पे जो टर्नओवर आएगा वो क्या होगा, एग्रीगेट टर्नओवर होगा। उसमें क्या क्या चीजें आ जाएंगी, सारी आउटवर्ड सप्लाईज, आउटवर्ड सप्लाई मतलब आपकी सेल, ठीक है, कौन कौन सी, टैक्सेबल हो, भले ही एग्जेम्प्ट सप्लाई हो, भले ही इंटरेस्ट रेट सप्लाई हो, export of goods and services हो, टैक्सेस अदर। अब देखो GST के अलावा जो टैक्सेस आप पे कर रहे हो, एक्साइज ड्यूटी, वैट वगैरह, वो भी यहां पे इंक्लूड हो जाएंगे। Plus turnover before date become liable to register. Even आपका जैसे मान लो 1 अप्रैल से आपने काम धंधा चालू किया, आपका टर्नओवर 1 जून को कितना हो गया, 20 लाख रुपए, तो यहां तक तो आप लायबल ही नहीं थे रजिस्टर होने के लिए, ठीक है, यहां तक आप लायबल नहीं थे रजिस्टर होने के लिए। और जैसे ही 1 जून को आपका टर्नओवर हो गया 20 लाख, अब आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो even before liable to register, जब आप रजिस्टर करने के लायबल हुए कब, जून, 1 जून को, तो एक जून, 1 अप्रैल से 1 जून के बीच में भी जो आपने टर्नओवर किया 20 लाख रुपए का, वो भी यहां पे इंक्लूड किया जाएगा एग्रीगेट टर्नओवर में। क्यों? क्योंकि एग्रीगेट टर्नओवर क्यों देख रहे हैं हम, देखना चाहते हैं कि भैया कोई बड़ा व्यापारी तो नहीं है। हमने 1.5 करोड़ 75 लाख 50 लाख की लिमिट इसलिए दी है कि कोई छोटा मोटा व्यापारी है, ये कंपोजिशन स्कीम उन्हीं के लिए है, ठीक है। तो अगर आपका टर्नओवर, अगर आपका टर्नओवर रजिस्ट्रेशन से पहले का भी जो टर्नओवर है वो भी आपके किसमें इंक्लूड किया जाएगा, एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड किया जाएगा। बट इसमें से एक्सक्लूड किया जाएगा अगर आपने कोई इनवर्ड सप्लाई ली है, कोई परचेज किया है, अगर परचेज किया है भले उस पर टैक्स आपने RCM में पे किया हो तो भी उसे एक्सक्लूड किया जाएगा, तो भी उसे एग्रीगेट टर्नओवर में नहीं लिया जाएगा। उसके अलावा हमने बोला GST के अलावा जितने भी टैक्सेस हैं उसको तो एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड किया जाएगा, बट अगर GST आपने पे किया है तो GST को टर्नओवर में इंक्लूड नहीं किया जाएगा, एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। उसके बाद अगर कोई interest on loan deposit advance pay किया है, अगर आपने इंटरेस्ट पे किया है डिपॉजिट पे, लोन पे या एडवांस पे, सॉरी पे की बात नहीं कर रहा हूं, अगर आपने इंटरेस्ट कमाया है डिपॉजिट पे, लोन पे और एडवांस पे, तो आपने सप्लाई दी है, तो अगर वो सप्लाई दी है, इंटरेस्ट क्या होता है, एग्जेम्प्ट होता है, तो आइडियली तो वो किसमें आना चाहिए, एग्रीगेट टर्नओवर में आना चाहिए। बट सरकार ने बोल दिया कि अगर आपने कोई इंटरेस्ट कमाया है और लोन, डिपॉजिट और एडवांस, तो ऐसे केस में उसे एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। Interest on loan, deposit, advance आपके टर्नओवर में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो एग्रीगेट टर्नओवर क्या हो जाएगा, taxable supply, exempt supply, interest rate supply, export of goods and services other than taxes GST के भी, तो वो सारे टैक्सेस आउटवर्ड सप्लाई पे सब आ जाएगा, प्लस आपके रजिस्ट्रेशन से पहले का टर्नओवर भी आ जाएगा। तीन चीजें नहीं आएंगी, एक तो जीएसटी के टैक्सेस नहीं आएंगे, अगर कोई आपने इनवर्ड सप्लाई लिया वो भी इसमें नहीं आएगी, और interest on loan, deposit, advance जो आपने कमाया है वो भी इसमें इंक्लूड नहीं होगा। अब हमने बात करी कि जो कॉम्पोजिशन ऑप्ट करेगा उसे स्पेशल रेट मिलेंगी, स्पेशल रेट ऑफ टैक्स से आपको टैक्स पे करना है। देखो तो बोल दिया गया स्पेशल रेट्स क्या हैं। अगर सप्लायर है मैन्युफैक्चरर, अगर जो कंपोजिशन टैक्स पेयर है वो मैन्युफैक्चरर है, तो ऐसे केस में वो टैक्स रेट पे क्या पे करेगा, 0.5% CGST, 0.5% SGST on turnover in state and union territory. और अगर रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर है तो ऐसे केस में वो टैक्स रेट पे करेगा 2.5% CGST, 2.5% SGST on turnover in state union territory. तो मतलब जो आपने स्टेट और यूनियन टेरिटरी में टैक्स पे किया, ध्यान रखना यहां पे सारे आ गए, टैक्सेबल भी आ गया और एग्जेम्प्ट भी आ गया। देखो जब हम एग्रीगेट टर्नओवर देखते हैं तब तो पूरा पैन इंडिया बेसिस पे देखते हैं, और जब हम टैक्स पे करने की बात आती है तो हम स्टेट वाइज देखते हैं कि राजस्थान में कितना टर्नओवर है, हरियाणा में कितना है, पंजाब में कितना है। तो राजस्थान में जितना टर्नओवर है उसके ऊपर टैक्स रेट लगा के मैं पूरा टैक्स कहां पे कर दूंगा, राजस्थान में पे कर दूंगा। हरियाणा में मेरा जितना टर्नओवर है उसके ऊपर टैक्स रेट लगा के टैक्स जो पे कर दूंगा वो हरियाणा में पे कर दूंगा, और पंजाब में जितना टैक्स रेट है उस पर टैक्स पे करके मैं किस में कर दूंगा, पंजाब में पे कर दूंगा। तो इस प्रकार से स्टेट वाइज में टैक्स पे करता हूं, क्योंकि मेरा जो जीएसटी रजिस्ट्रेशन होता है वो स्टेट वाइज होता है। तो जब मैं टैक्स पे करने की बात आएगी तो टर्नओवर कौन सा देखूंगा, स्टेट और यूनियन टेरिटरी में, ठीक है। इसमें टैक्सेबल एग्जेम्प्ट सब आ जाएगा। तो मैन्युफैक्चर 0.5% 0.5% पे करेगा, रेस्टोरेंट 2.5% 2.5% पे करेगा of turnover in state and union territory. अब अगर मैन्युफैक्चर और रेस्टोरेंट सर्विसेज के अलावा किसी ने कॉम्पोजिशन स्कीम ले रखी है पहले वाली 10-1 10-2 वाली, मतलब कोई ट्रेडर वगैरह ने सर्विसेज अगर कोई कॉम्पोजिशन स्कीम ले रखी है तो वो टैक्स रेट पे करेगा 0.5% 0.5%, 0.5% CGST, 0.5% SGST of taxable supplies in state and union territory, only taxable supplies पे पे करेगा। तो जो ट्रेडर वगैरह होंगे वो किस पे पे करेंगे, सिर्फ टैक्सेबल सप्लाईज पे पे करेंगे। और अगर मैन्युफैक्चरर और रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर है तो वो टोटल टर्नओवर पे पे करेगा, उसमें टैक्सेबल भी आ जाएगा, एग्जेम्प्ट भी आ जाएगा, पूरे पे टैक्स पे करना पड़ेगा जो भी रेट दी गई है। अगर कोई सर्विस कॉम्पोजिशन वाला है, किसी ने अगर कॉम्पोजिशन ऑप्ट किया है अंडर सेक्शन 10(2A जो 50 लाख रुपए वाली कॉम्पोजिशन थी, तो ऐसे केस में 3% सीजीएसटी, 3% एसजीएसटी पे करना पड़ेगा on turnover in state and union territory, पूरे टर्नओवर पे। टर्नओवर टैक्सेबल भी होगा, उसमें एग्जेम्प्ट भी होगा। तो देख लेते हैं कि टर्नओवर इन स्टेट और यूनियन टेरिटरी क्या होता है। टर्नओवर इन स्टेट और यूनियन टेरिटरी क्या होता है, तो सारी आउटवर्ड सप्लाईज आ जाती है। पहली बात, टर्नओवर इन स्टेट और यूनियन टेरिटरी नाम से ही क्लियर है, ये पूरे ऑल इंडिया लेवल पे नहीं देखा जाएगा, ये उस पर्टिकुलर स्टेट का ही देखा जाएगा, स्टेट वाइज देखा जाएगा।
तो स्टेट में जितनी भी आपने आउटवर्ड सप्लाईज की है, आउटवर्ड सेल की है आपने, तो वो भले ही टैक्सेबल हो, भले ही एग्जेम्प्ट हो, इंटरस्टेट हो, एक्सपोर्ट हो, या फिर GST के अलावा भी अगर कोई टैक्स है वो भी इसमें इंक्लूड हो जाएगा। ठीक है, मान लो आपने 20 लाख रुपए की टैक्सेबल सप्लाई करी, 30 लाख रुपए की एग्जेम्प्ट सप्लाई करी और 10 लाख रुपए के जो है आपने वैट एक्साइज वगैरह पे किया है, ऐसे कुछ प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, तो इसका मतलब आपने 60 लाख रुपए की सेल करी है, 60 लाख रुपए क्या हो जाएगा आपका टर्नओवर हो जाएगा। पर इसमें इंक्लूड नहीं होगा, इसमें इंक्लूड नहीं होगा क्या क्या, अगर आपका कोई RCM में आपने इनवर्ड सप्लाई ली है, आपने परचेज की है, तो वो कभी भी टर्नओवर में इंक्लूड नहीं होगा। अगर आपने कोई टैक्सेस पे किए हैं GST वाले, GST वाले अगर आपने टैक्सेस पे किए हैं तो वो इसमें इंक्लूड नहीं होंगे। अगर आपने लोन डिपॉजिट एडवांस एक्सेट्रा पे अगर कोई इंटरेस्ट पे की रिसीव किया है, कोई इंटरेस्ट कमाया है, तो वो भी यहां पे इंक्लूड नहीं होगा। बट एक बात ध्यान रख लेना कि हमने एग्रीगेट टर्नओवर में जो रजिस्ट्रेशन से पहले का टर्नओवर था उसको इंक्लूड किया था, उसको हमने इंक्लूड किया था। बट यहां पे क्योंकि हमें टैक्स पे करना है, ये हम टर्नओवर क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं कि हम कितने टर्नओवर पे टैक्स पे करेंगे। तो टैक्स कौन पे करेगा, ये हमने पढ़ा था चार्जिंग सेक्शन में कि टैक्सेबल पर्सन पे करेगा। तो जब उसने रजिस्ट्रेशन ही 1 जून को लिया है तो 1 जून से पहले वो टैक्स पे करने के लिए लायबल ही नहीं था। तो जब टैक्स पे करने के लिए हम टर्नओवर कैलकुलेट करेंगे तो उस टर्नओवर में date from become liable to register, जिस दिन से वो लायबल टू रजिस्टर हुआ है उससे पहले का टर्नओवर हम इंक्लूड नहीं करेंगे, उसे एक्सक्लूड करेंगे, उसे एक्सक्लूड करेंगे। ये एग्रीगेट टर्नओवर और turnover in state and union territory में डिफरेंस है। क्या क्या डिफरेंस है एग्रीगेट टर्नओवर और turnover in state and union territory में? पहली बात कि रजिस्ट्रेशन से पहले का टर्नओवर हम इंक्लूड करेंगे, turnover in state and union territory में इंक्लूड नहीं करेंगे, एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड करेंगे। दूसरी बात, aggregate turnover all India basis पे देखा जाता है, turnover in state and union territory state level पे देखा जाता है। बाकी कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों में। उसके बाद और कौन कौन सी कंडीशन आपको फुलफिल करनी पड़ेगी अगर आपको कॉम्पोजिशन स्कीम लेना है। तो देखो दोनों ही कॉम्पोजिशन स्कीम में कुछ कॉमन कंडीशंस हैं। क्या क्या कंडीशन है? सबसे पहली बात, अगर आपको ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज की सप्लाई कर रहे हो जिसपे GST नहीं लगता, कौन कौन से, जैसे मान लो अल्कोहल है फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट है जिसपे अभी GST नहीं लगता, अगर ऐसे गुड्स के अगर आप सप्लाई कर रहे हो तो आप कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट नहीं कर सकते। अगर आपने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई करी है, देखो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई बोला है, कहीं भी टैक्सेबल या एग्जाम नहीं बोला, तो कोई भी सप्लाई हो, अगर आपने इंटरस्टेट सप्लाई की है और आउटवर्ड सप्लाई की है तो ऐसे केस में आप कॉम्पोजिशन स्कीम में नहीं रह सकते। हाँ, आप परचेज कर सकते हो, आप राजस्थान में हो पंजाब से परचेज कर सकते हो, पर राजस्थान में हो पंजाब में सेल नहीं कर सकते, इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकते। अगर इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई करोगे तो कॉम्पोजिशन आपके लिए नहीं है। दूसरी बात, अगर आप सप्लाई कर रहे हो थ्रू इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू अगर आप सप्लाई कर रहे हो जो कि टीसीएस काटेगा अंडर सेक्शन 52, तो ऐसे केस में ऐसे केस में आप कॉम्पोजिशन ऑप्ट नहीं कर सकते। अगर आप कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो या नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन हो तो भी आप इस कॉम्पोजिशन को ऑप्ट नहीं कर सकते। आपके लिए कॉम्पोजिशन टैक्सेबल पर्सन के लिए और कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन के लिए कॉम्पोजिशन स्कीम नहीं है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व हो, मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व हो ऑफ नोटिफाइड गुड्स, कौन कौन से गुड्स हैं? एक तो फ्लाई ऐश ब्रिक्स, सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग की बात हो रही है, अगर आप इनका ट्रेड कर रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग अगर आप कर रहे हो तो आप कॉम्पोजिशन में नहीं आ सकते। कौन कौन से goods? Fly ash bricks, bricks of fossil mule, fossil mill की ब्रिक्स जो होती हैं, building bricks, earthing and roofing tile, धरती वाली जो टाइल होती है ऊपर छत पे लगने वाली टाइल होती है, ठीक है, या फिर कोई ईंटें हो गई, आइसक्रीम हो गया, पान मसाला हो गया, तंबाकू प्रोडक्ट्स हो गया, उसके सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट हो गए, या एरेटेड वाटर मतलब कोल्ड ड्रिंक टाइप के कोई प्रोडक्ट हो गए। तो अगर ऐसे प्रोडक्ट्स के आप मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व हो तो आप कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट नहीं कर सकते। और जैसे ही आपका एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड कर जाएगा 1.5 करोड़ 75 लाख या 50 लाख, जो भी एप्लीकेबल लिमिट है उसको जैसे ही क्रॉस कर जाएगा आप कॉम्पोजिशन से बाहर हो जाएंगे। जैसे आपने कॉम्पोजिशन ऑप्ट कर लिया, पिछले साल आपका टर्नओवर उतना नहीं था, बट इस साल जैसे आप करने लगे तो आपका टर्नओवर काफी हो गया और 1.5 करोड़ 75 लाख 50 लाख की लिमिट को क्रॉस कर गया। जैसे ही क्रॉस करेगा उसी दिन से आप किसमें आ जाओगे, रेगुलर टैक्सेबल पर्सन हो जाओगे, कॉम्पोजिशन में आप नहीं रह पाओगे। और एक जो पहली वाली कॉम्पोजिशन स्कीम थी जिसमें हमने बोला कि आप या तो गुड्स की सप्लाई कर सकते हो या फिर रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो अगर मान लो कोई व्यक्ति एक रुपए की भी अगर दूसरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, जैसे रेस्टोरेंट वाला है वो डिलीवरी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, तो ऐसे केस में क्या वो कॉम्पोजिशन को ऑप्ट नहीं कर पाएगा? मान लो कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान बेचता है तो इंस्टॉलेशन वगैरह की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, तो क्या वो कॉम्पोजिशन ऑप्ट नहीं कर पाएगा क्योंकि वो रेस्टोरेंट सर्विसेज के अलावा सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है? तो उसके लिए थोड़ा सा रिलेक्शन दिया गया है कि अगर आप रेस्टोरेंट सर्विसेज के अलावा कोई सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हो तो ऐसे केस में आप मैक्सिमम कितनी कर सकते हो, पिछले साल आपका जितना टर्नओवर था, पिछले साल आपका जितना टर्नओवर था, पिछले साल का जो आपका turnover in state and union territory था उसका 10% और 5 लाख विचएवर इज हायर, पिछले साल के टर्नओवर का 10% और 5 लाख विचएवर इज हायर, उतने अमाउंट तक आप दूसरी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो other than restaurant services. But जैसे ही आपने उससे ज्यादा सर्विसेज प्रोवाइड कराई, मान लो पिछले साल आपका टर्नओवर था 120 लाख, ठीक है, तो इसका 10% कितना हुआ 12 लाख और 5 लाख विचएवर इज हायर 12 लाख, तो 12 लाख से ज्यादा आपने जैसे ही सर्विसेज प्रोवाइड कराई तो आप कॉम्पोजिशन से बाहर हो जाओगे। अगर रेस्टोरेंट सर्विसेज के अलावा आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो आप कॉम्पोजिशन की जो फर्स्ट स्कीम है उससे बाहर हो जाओगे। आप चाहो तो सेकंड स्कीम में जा सकते हो, अगर आपका टर्नओवर 50 लाख से कम है तो ऐसे केस में आप सेकंड कॉम्पोजिशन स्कीम में जा सकते हो। वो तभी हो पाएगा जब आपका जो टर्नओवर है वो 50 लाख से कम होगा, ठीक है।
दूसरी बात, जब आप ये दस percent of turnover in state and unity calculate करोगे तो जो turnover in state and union territory preceding financial year calculate करोगे या फिर आपने कितने की एक्चुअल में सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं वो कैलकुलेट करोगे, तो उसमें आप इंटरेस्ट जो आपने कमाया है लोन डिपॉजिट एडवांस पे उसको कंसीडर नहीं करोगे। आइडियली क्या होता है, interest on loan deposit advance क्या है, यूज ऑफ मनी है। यूज ऑफ मनी किसमें आता है, सर्विसेज के स्कोप में आता है। तो इसका मतलब आपने सप्लाई ऑफ सर्विस कर दिया, तो ऐसे केस में उसे सर्विसेज में लेना चाहिए। बट यहाँ पे बोल दिया गया कि जो आप सर्विसेज का नंबर कैलकुलेट करोगे, सर्विसेज का टोटल कैलकुलेट करोगे या फिर पिछले फाइनेंशियल ईयर का जो आप टर्नओवर कैलकुलेट करोगे, उन दोनों में ही interest on loan deposit advance आप इंक्लूड नहीं करोगे, क्योंकि नॉर्मली जनरली हर बिजनेस में मिलता है, तो इसको एक्सक्लूड कर दिया गया गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट ने, ताकि इसकी वजह से कोई दिक्कत नहीं आए कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट करने में। उसके बाद कुछ एडिशनल कंडीशन है जो आपको फुलफिल करनी पड़ेंगी अगर आप कॉम्पोजिशन टैक्सेबल पर्सन हो। आप सामने वाले व्यक्ति से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते, आप सामने वाले व्यक्ति से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते। इसका मतलब, इसका मतलब आप टैक्स इनवॉइस भी इशू नहीं कर सकते, क्योंकि आपने टैक्स तो कलेक्ट कर ही नहीं सकते। तो ऐसे केस में आप क्या इशू करोगे, आप बिल ऑफ सप्लाई इशू करोगे, आप बिल ऑफ सप्लाई इशू करोगे और बिल ऑफ सप्लाई के ऊपर आपको मेंशन करना पड़ेगा कि बॉस मैं कॉम्पोजिशन टैक्सेबल पर्सन हूं, I am not eligible to collect tax. ये वाला चीज आपको मेंशन करना पड़ेगा बिल ऑफ सप्लाई के ऊपर, ताकि आप किसी से टैक्स कलेक्ट नहीं कर पाओ। और दूसरी बात, आपका जहां भी प्लेस ऑफ बिजनेस है, जहां पे भी प्लेस ऑफ बिजनेस है, वहां पे आपको एक बोर्ड लगाना पड़ेगा कि I am a composition taxable person, तो ताकि सामने वाले को पता रहे कि ये कॉम्पोजिशन वाला बंदा है, ये टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता है, तो आपको ये बोर्ड लगाना पड़ेगा। दूसरी बात, आपने जो इनपुट लिए हैं उस पर आप इनपुट टैक्स क्रेडिट भी क्लेम नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि आपको बेनिफिट मिल रहा है, कंसेशनल टैक्स रेट मिल रही है, इतनी कंप्लायंस से छुटकारा मिल रहा है, तो आपको कुछ खोना पड़ेगा, तो आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अगर सेम पैन पे सेम पैन पे आपके बहुत सारे बिजनेसेस हैं, ठीक है, और वो ऑप्ट करते हैं कॉम्पोजिशन के लिए, जैसे मान लो एबीसी लिमिटेड है, उसके तीन बिजनेस हैं, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, तीनों जगह बिजनेस है। अब या तो ये तीनों ऑप्ट करेंगे कॉम्पोजिशन के लिए, या इनमें से एक भी बंदा ऑप्ट नहीं कर पाएगा। तो मतलब अगर आप कॉम्पोजिशन ऑप्ट करना चाहते हो तो उस व्यक्ति के उस पैन नंबर पे जितने भी बिजनेस हैं सबको कॉम्पोजिशन ऑप्ट करना पड़ेगा, वरना कोई भी ऑप्ट नहीं कर पाएगा। अब मान लो पंजाब बीच में से क्या करता है, पंजाब चाहता है कि यार मेरे को तो रेगुलर टैक्स में पे करना है, और इसने ऑप्ट आउट कर लिया, तो बाकी सभी बिजनेसेस को भी ऑप्ट आउट करना पड़ेगा उस बंदे के। दूसरी बात, अगर मान लो पंजाब ने कोई ऐसी हरकत कर दी जो ऊपर अलाउड नहीं थी, ये वाली जो कंडीशन थी, अगर इनमें से कोई भी कंडीशन अगर पंजाब में ब्रीच हो गई, इसका मतलब बाकी लोगों को भी आउट ऑफ कॉम्पोजिशन जाना पड़ेगा, सिर्फ पंजाब अकेला नहीं जाएगा। मतलब एक बंदे के जितने भी बिजनेस हैं वो या तो सारे एक साथ कॉम्पोजिशन ऑप्ट करेंगे या सारे एक साथ कॉम्पोजिशन के बाहर जाएंगे। ऐसा नहीं कि एक बिजनेस कॉम्पोजिशन में एक रेगुलर स्कीम में, ऐसा नहीं हो पाएगा।
उसके बाद अगर आपको कॉम्पोजिशन ऑप्ट करना है, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं हो, आप पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो ऐसे केस में जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तब आपको ऑप्शन मिलेगा, तब आप वहां पे ऑप्ट कर सकते हो कि मैं कॉम्पोजिशन टैक्सेबल पर्सन बनना चाहता हूं, वहां पे आप ऑप्ट कर सकते हो while at the time of applying of registration. अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो, आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो, आप इस साल क्या करना चाहते हो, आप कॉम्पोजिशन ऑप्ट करना चाहते हो क्योंकि पिछले साल आपका टर्नओवर इतना ज्यादा नहीं था, तो ऐसे केस में आपको उस साल के स्टार्ट होने से पहले पहले, उस साल के स्टार्ट होने से पहले पहले सीएमपी 02 फॉर्म में बताना पड़ेगा कि बॉस मैं कॉम्पोजिशन के लिए अप्लाई करना चाहता हूं, तो सीएमपी 02 फॉर्म में आपको ये इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। विड्रॉल फ्रॉम स्कीम, अब मान लो आप कॉम्पोजिशन स्कीम के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहते, अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहते तो ऐसे केस में ऐसे केस में आप वॉलंटरीली विड्रॉ कर सकते हो कि बॉस मुझे कॉम्पोजिशन स्कीम में नहीं रहना। और अगर मान लो आपने कोई कंडीशन ब्रीच कर दी कॉम्पोजिशन की, तो आप कॉम्पोजिशन में अब नहीं रह सकते, आप इनएलिजिबल हो गए, तो ऐसे केस में जिस दिन आपने वो हरकत करी है जिसकी वजह से आप कॉम्पोजिशन से बाहर हो रहे हो, उसके सात दिन के अंदर अंदर आपको इंटीमेट करना पड़ेगा कि बॉस मैंने ये वाली कंडीशन ब्रीच कर दी, अब मैं नॉर्मल टैक्स पेयर बनना चाह रहा हूं या होना पड़ेगा। तो ऐसे केस में इस प्रकार से आप विड्रॉ कर सकते हो स्कीम से वॉलंटरली, या फिर आपने कोई कंडीशन ब्रीच करी तो। तो इस प्रकार अपन ने रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म समझा, हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर का कंसेप्ट समझा, हमने Composition Levy का कंसेप्ट समझा। अब इसके रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मेरे को पूछ सकते हो, मेरा नंबर ऑलरेडी आपको प्रोवाइडेड है। इसके रिलेटेड आप क्वेश्चंस भी सॉल्व करके देना, सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। ध्यान रखना, सिर्फ एक बात ध्यान रखना कि जो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म है, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म है, उसका पॉइंट आपके किसी भी क्वेश्चन में इनबिल्ट हो सकता है। तो जब आप रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के पॉइंट्स को रिवाइज करोगे तो एक बार अच्छे से वर्ड्स को देखना, कहां पे पार्टनरशिप है, कहां पे बॉडी कॉर्पोरेट है, कहां पे इंडिविजुअल है, तो ऐसे वर्ड्स पे फोकस करना। और जब आप क्वेश्चन वगैरह पढ़ रहे हो या फिर केस सिनेरियो वगैरह पढ़ रहे हो तब ध्यान से पढ़ना कि वहां पे जो टैक्स पेयर है वो क्या है, इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप है या क्या है। तो ये वाली सारी चीजें थोड़ा ध्यान में रखना, आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। Thank you so much, आज के लिए इतना ही।